इंदिरा घांधी जी के आखरी शब्द क्या थे कि मेरे खून का एक एक कत्रा देश को काम आएगा और आपके शब्द क्या होते हैं कि हम तो फकीर है जी हम तो फकीर है जोला उठा के चले जाएंगे अरे चच्चा अईसे कैसे जोला उठाक चले जाएंगे हां जनता चेक करेगी उस जोला मा क्या है चच्चा चीन से आपको पीएम केर फंड में कितना फंड मिला है इसलिए चीन के खिलाफ आपके मूँ से एक शब्द नहीं निकलता है इस जो टिक टॉक है 30 करोड उसके शाउमी के 15 करोड हुवई के 7 करोड ओपो के 1 करोड और जो ये पेटिये में 38 पसंड की साज़दारी है आपकी उसके 100 करोड ये सब कहां गए सवाल तो हम पूछेंगे सवाल तो हम पूछेंगे चच्चा ऐसे कैसे जोला उठाकर चले जाएंगे चच्चा बदाम खाईए यादधा शक्ति आपकी तेज होगी आप क्या बोलते हो क्या करते हो आपको खुदी नहीं पता चलता है थोड़ा नशा जो है कम कीजिया सो समार्ड सीटी कहां गई बुलेट ट्रेन कहां गई चच्चा कालाधन कहां गई चच्चा पाँछ ट्रीलियन डॉलर की बात करने वाले आज टीवी में आके पाँछ किलो आनाज बेच रहे हैं ये दुर्भाग्य देश का कि प्रधान मंत्री जो है वो पाँछ किलो किये थे अंदर, वो 5 kg आके अनाज की बात करता है, हाँ, हवाई चपल पहनाने वालों को हवाई जहाज में उडाने की बात करते थे आप, वही हवाई चपबले पढ़ रही है आपके पूतले को, वीडियो देखांगा नहीं चचा, उनको हम जानते नहीं है, भारत की जनता है वो हवाई चपल से बिल्कुल तड़ा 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 मूपे मार रही है चचा थोड़ा संभल के बोलिए क्यों बिहार में भी चुनाव आ रहा है तो चचा जो है बिल्कुल अच्छे महेंगे कपडों में लद के लद्दाख चले गए गालवान घाटी नह है चीन का नमक खा गया चचा चीनी नमक खा गया इसलिए मूह नहीं खोल रहे है अब वोधी मोधी यह सपापा इटिंग शूगर नो पापा टैलिंग लाइस नो जनता कहरी ओपन यो माउथ अपना मूझ जो है अपना मूझ जो है ओपन कीजिए चीन के बारे में कुछ दो शब्द बोलिए कि बुद्ध की बाते करते कृष्ण की बाते करते बहुत है हरिस्चंद्र सत्यवादी हो गया आप है जब आपको पता है कि कच्चे तेल की कीमत बहुत ही कम है अंतर रास्ट्री अस्तर पर 2004 वाले दाम ही में मिल रही है तो फिर आप दाम क्यों बढ़ा र क्यों जन्ता की कवर तोड़ने पर लगे हुए हो आप अरे आपकी जन्ता है आपको समझ में नहीं आ रहा है आपकी जन्ता है भाई ये भारत की इन्होंने आपको कितना प्यार दिया कितना सम्मान दिया एक बार नहीं दो दो बार क्रधान मंत्री बनाया और आपको समझ मे नहीं आता। बह गए वो एकदम से। कहा गया वो वो पहले वाला मोदी। गुजरात के मुख्य मंत्री हुआ करते थे आप। जब प्रधान मंत्री नहीं थे आप। कितनी बुलंड आवाज में बोलते थे आप। और कैसे बोलते थे आप। भाई और बहनों ये चीनी हमारे जमीन में घुसा चला रहा है परेड कर रहा है रोड बन रहा है और ये कैंदर सरकार को कुछ पता नहीं है। ये बिल्कुल सो रही है भाई और बहनों ये कैंदर सरकार मुझे जावाब दे का ये चीनी सेना को कैसे हटाएगी क्या करेगी क्या उपाए है। और अब का मुदी ना कोई हमारी सीमा में आया है ना कोई घुसा है ना कोई घुसेगा। मैं देस नहीं बिकने दूँगा। मैं देस नहीं बिकने दूँगा। न सीमा में कोई आया, न हमारी जमीन हड़पी, ए चीन वाले मजाक मजाक में 20 सहनी को शहिद कर दिये, गजब की सरकार है, भविश्य का सपना दिखाती है, और सत्ता पर बैठ जाती है, वर्तमान में सवाल पूछो, तो आपको भूतकाल में ले जाती है, गजब की सरकार है, पैट्रोल के दाम, डीजल के दाम, और सब मुलेवा, मोधी, मोधी, अरे हम तो कहते हैं, पैट्रोल पहम पर एक तक्ति लगा दो, और कहे दो, आम जनता के लिए 80 रुपए है, और जो मो देखो फिर भक्ति कैसे जर जाती है, सब नशा उतर जाएगा, नून रोटी खाएंगे, मोधी को जिताएंगे, जिता लो, अब खा रहे हो ना बैटा नून रोटी, अब क्या बोल रहे हो, वही खा रहे हो, गोबर, अभी तक, अरे हाँ हाँ हाँ, खाओ गई, तुमरी अध्वी जी बोली थी, रोटी पर बटर की तरह गोबर लगा के खाओ, वही खा रहे हो अभी तक, तुमरी तरक की नहीं हो सकती